मित्रों, इस बार Hanuman jayanti 8 अप्रैल 2020 को पड़ रही है, जो दिन बुधवार का है। Hanuman jayanti 7 अप्रैल से 8 अप्रैल के बीच पड़ रही है। ऐसा संयोग 200 साल बाद आ रहा है। ये संयोग इससे पहले 1820 में बुधवार के दिन Hanuman jayanti पड़ी थी और तब कालेरा नामक भी महामारी फैली थी और ठीक 200 साल बाद संयोग बन रहा है और कोरोना बीमारी फैली है। तो भगवान हनुमान जी हमें बचाने के लिए स्वयं हमारा साथ देंगे। इस Hanuman jayanti का खास महत्व संकट मोचक hanuman को प्रसन्न करने के लिए भक्त पूरे दिन व्रत रखें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। मान्यता के अनुसार पाँच बार या ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। पवन पुत्र hanuman प्रसन्न होकर भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। इस पर मंदिरों में विशेष पूजा पाठ का आयोजन किया जाता है, लेकिन इस बार लॉकडाउन होने के कारण आप ये सारे कार्य घर पर ही करें। भजन कीर्तन करें। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए उन पर सिंदूर चढ़ाया जाता है। सुंदरकांड का पाठ करने करें एवं शाम को आरती करें। भक्तों में प्रसाद बांटें और सभी के लिए मंगल कामना करें। Hanuman jayanti पर कई जगह मेला लगता है, परंतु इस बार यह सब संभव नहीं हो पाएगा। Hanuman jayanti के दिन सुबह उठकर सवेरे सवेरे सीताराम जी का और हनुमान जी को याद करें। स्नान करने के बाद ध्यान करें और व्रत का संकल्प लें। इसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पूर्व दिशा में हनुमान जी की प्रतिमा का स्थापित करें। मान्यता है कि हनुमान जी की मूर्ति खड़ी अवस्था में होनी चाहिए। मित्रों, इस बार Hanuman jayanti बुधवार की बन रही है। अगर आपके आठवें भाग में बुध या ग्रह, बुध ग्रह शनि और चंद्र के साथ बैठा है तो, तो पुलिस स्टेशन या हॉस्पिटल किसी भी एक जगह की यात्रा करा सकता है। वर्तमान में कोरोना के प्रकोप को देखते हुए आपको कुछ विशेष कार्य बताए जा रहे हैं, जो आपको कोरोना से बचाने के साथ साथ आपकी खुशी, आपकी राशि में बुध ग्रह को भी मजबूत करेंगे। Hanuman jayanti के दिन यानी 8 अप्रैल 2020 को आप अपनी बहन, मौसी या बुआ को थोड़ा कुछ दान करें। अगर आप नहीं जा सकते लॉकडाउन के चलते तो कुछ सामग्री ऑनलाइन ही उनके घर पे पहुंचाएं। अगर कोशिश करें तो रात्रि होने से पूर्व ही ये कार्य कर लें, जिससे आपकी राशि का बुध मजबूत होगा और आप बचेंगे इस महामारी से। और इस कार्य को रात्रि से पूर्व ही करते हैं तो यह ज़्यादा लाभकारी रहेगा। अगर सामान भेजना पॉसिबल ना हो तो एक बार दिन में अच्छे से बात कर लें, जिससे अगर कोई मनमुटाव हो, जितना गहरा मनमुटाव हो तो दूर हो जाए। आप अपने बीच के मनमुटाव को दूर करें और कोशिश करें कि आपकी बहन, मौसी या बुआ जो भी हैं वो आपसे प्रसन्न रहें, जिससे आपका बुध ग्रह स्ट्रांग होगा, जो आपके लिए अत्यंत लाभकारी रहेगा। ऐसा संयोग काफ़ी टाइम बाद बन रहा है, तो आप विशेष रूप से इस संयोग का उपयोग कर इस महामारी से बचें।